असलाम अलेकूम, आज का मेरा टापिक है मायोसी मैं यह सोस्ती हूँ, मायोसी का मतलब है मौत से पहले मर जाना इंसान एक बार मरता है मगर मायोस इंसान बार बार मरता है वो अपनी कबर खुद ही खोथता है अभी मैं आप लोगों को एक इस्टोरी सुनाने जा रही हूँ इस ओके टू नॉट बी ओके यह एक सीरिस थी जिसमें यह एक इस्टोरी मुझे बहुत पसंद आई जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ बहुत दिनों पहले की बात है एक कुटा था वो एक घने पेड़ से बंदा हुआ था वो अपनी फीलिंग हर हमेशा बहुत अच्छे तरीके से चुपाता था हमेशा लोगों के सामने खुश रहता, खेलता लोगों ने उसका नाम दा चेरफूल डॉग रख दिया क्योंकि वो हमेशा खुश रहता था बच्चों के साथ खेलता था मगर वो रात में की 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 करके रोता था क्योंकि उसे बंदे रहना पसंदी नहीं था उसे आजाद होना था खुबसुरत जगाव पर जाना था मगर वो ये नहीं कर सकता था इसलिए वो रोता था एक दिन उसके अंदर से आवाज आई तेरे पास दाथ है रसी को काट और आजाद हो जा उस आवाज से कुट्टे ने ये कहा मैं लंबे वक्त से बंदा हुआ हूँ मैं रसी काट ना भूल गया हूँ मेरा ये इस्टोरी सुनाने का मकसद ये है कि इंसान अपनी फीलिंग अपनों से शेयर करो वरना अंदर ही अंदर डिप्रेशन में चले जाते है कोई आईसी मायोसी नहीं है जिसका कुछ हल ना हो आपको रास्ता ढूनना है और अपने आपको खूश रखकर अपने परिवार के साथ खूश रहना है दुनिया बड़ी खूबसूरत है इसको देखने का नजरिया बदले जीने के लिए सोचा ही नहीं कितने दर्द संभालने होंगे मुस्कुराए तो मुस्कुराने के कर्ज उतारने होंगे मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद यह है जिन्दगी में बहुत स्यारी मुश्किली आएंगे मगर कभी हार मत मानना जिन्दगी से नाराज मत हो यह जिन्दगी बड़ी खुबसूरत है मायसी को आप खोद ही खुशाली में बदल सकते है अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो लाइक करो, कमेंट्स करो, शेर करो अल्ला हफीज